राजस्थान में मचे सियासी घमासान को लेकर हर तरफ हलचल तेज है। इस घमासान पर पर्यवेक्षकों की रिपोर्ट में अशोक गहलोत को क्लीन चिट मिली थी। इसी के साथ रिपोर्ट में गहलोत के तीन करीबियों को भी कारण बताओ नोटिस जारी किया गया था, जिसमें Dharmendra Rathore का भी नाम था। इसको लेकर Dharmendra Rathore ने News India से खास बातचीत की, जिसमें उन्होंने कहा कि हम अपना पक्ष आलाकमान के सामने रखेंगे। इसी के साथ उन्होंने Sachin Pilot पर बीजेपी के साथ मिलकर सरकार गिराने का आरोप भी लगाया है।
प्रदेश में सियासी घमासान के बीच हमारे साथ Dharmendra Rathore जी हैं। राठौड़ साहब, नोटिस मिला है पार्टी का अनुशासनहीनता वाला, क्या मानते हैं, क्या कहना है,
नोटिस का जवाब देंगे।
किस तरह देखते हैं पूरे घटनाक्रम को? क्योंकि आप कह रहे हैं कि तमाम जो बीजेपी के एजेंट थे, सरकार गिराने का काम कर रहे थे, उन्हें सत्ता सौंपने की तैयारी थी राजस्थान।
भाई आपको अच्छी तरह पता है कि थोड़े दिन पहले ही कोरोना के चलते, जिस कोरोना का प्रबंधन इतना शानदार अशोक गहलोत जी की सरकार ने किया, उसकी तारीफ प्रधानमंत्री जी ने भी किया है। उस कोरोना के बीच में कितना बड़ा पाप किया इन लोगों ने, कितनी बड़ी गद्दारी की है कि जो राहुल गांधी सोनिया गांधी को डैमेज करना चाहता है मोदी जी, मोदी जी की सरकार, तो ये जो बिकाऊ लोग हैं, ये गद्दारी करने वाले लोग हैं, ये मंसूबे फिर पाल रहे हैं कि हम सत्ता की चाबी ले लें। ये राजस्थान की धरती है, ये राणा प्रताप दुर्गादास राठौड़ की धरती है, ये वीर तेजाजी रामदेव जी की धरती है, ये मीरा और पन्ना धाय की धरती है। यहाँ गद्दारों को कोई स्थान नहीं मिला है। ये आप कितनी बड़ी बात है कि पुष्कर में जो कर्नल बैंसला की अस्थि विसर्जन कार्यक्रम था, ऐसा पवित्र कार्यक्रम को ये लोग जूते चप्पल उछाल के और हुड़दंग कर रहे हैं उसमें।
एक खेमा ये भी कह रहा है कि जिस समय मानेसर Sachin Pilot के नेतृत्व में विधायक गए थे, उसके बाद सरकार में पांच मंत्री एडजस्ट कर लिए, जब वापसी पार्टी आलाकमान ने कर दी तो अब विरोध क्यों, इस समय क्यों?
देखिए, मैंने कहा इसमें बहुत गहरी साजिश हो सकती है। ये जब सरकार गिराने जा रहे थे तब भी बातें चल रही थी और कुछ लोग, हम जैसे लोगों ने कहा साहब ऐसी खबरें हैं, तो लोग कहते नहीं नहीं Sachin Pilot ऐसा थोड़ी कर सकते हैं भाई, वो बहुत सीनियर लीडर है, कांग्रेस ने उनको बहुत कुछ दिया है, उनको एमपी बनाया, उनको केंद्र में मंत्री बनाया, उनको प्रदेश कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया, उनको डिप्टी सीएम बनाया, तो वो वो थोड़ी बीजेपी से मिलकर गद्दारी कर सकते हैं। हुई ना गद्दारी, पता पड़ा ना। ऐसे कोई अभी भी कोई गहरी साजिश तो नहीं है कहीं ये बीजेपी के इशारे पे कहीं कोई उल्टा खेल हो रहा हो। ये शंका थी, वो शंका दूर कर देते, कोई बात ही नहीं होती।
सहयोगी जितेश शर्मा के साथ लोकेश नागर, न्यूज़ इंडिया, जयपुर।